हेलो गाइज, मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त Sabhya Sachin और आप देख रहे हैं आपका अपना channel my life is cricket. तो गाइज आज का वीडियो होने वाला है बैट्समैन से रिलेटेड। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि किस टाइप के आपको सिक्स हिटिंग के दौरान बैट ग्रिप करना है Tennis Cricket में। मेनली ये टेनिस क्रिकेटर के लिए ये वीडियो होने वाला है, जिससे कि आप इजीली बैट ग्रिप कर कर इजीली स्ट्रेट में सिक्स मार पाए, लेग साइड में सिक्स पाए, ऑफ में मार पाए। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना अगर आप भी एक बैट्समैन है और ये वीडियो ज़्यादा लंबी होने वाली भी नहीं है, छोटी वीडियो है, आप लेकिन यहाँ से नॉलेज बहुत ही ज़्यादा गेन कर कर जाओगे। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइज अगर बैट ग्रिप की बात आती है तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि जो बेसिक होता है वो आपको सबसे पहले समझ में आ जाना चाहिए। तो गाइज बैट ग्रिप मेनली होता क्या है कि आपको जो लेफ्ट हैंड होगा आपका वो इस स्टेप से इस ब्लेड के थ्रू नीचे की ओर जाएगा और जित आखिरी पे एकदम एंड जो हैंडल का है वहाँ पर जाके आपको इस स्टेप से बैट को ग्रिप कर लेना है। अब गाइज आती है राइट हैंड की बात। तो राइट हैंड को कैसे ग्रिप करना है, तो मेनली इस स्टेप से आपको जो ये देख सकते हैं आप लाइन, इसके थ्रू आपको इस स्टेप से भी बनाना है। वी बनाते साथ आपको इसको नीचे की ओर ले जाना है और इस स्टेप से ग्रिप हो जाएगा। मेनली इस लाइन के सीधे में जो ये इस स्टेप से आपका वी बनेगा, तो इस टाइप से आपको मेनली ग्रिप करना है। तो गाइज उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा कि बैट को ग्रिप कैसे करना है। गाइज अब बात आती है कि कौन सा हाथ आपको टाइट पकड़ना है और कौन सा हाथ आपको थोड़ा लूज पकड़ना है। तो गाइज ये सबसे बड़ी क्वेरी है और इसी को मैं आज क्लियर करना चाहूँगा। तो गाइज मैं आपको बताना चाहता हूँ मेनली ये जो लेफ्ट हैंड होता है ये आपको मेनली डायरेक्शन देने को होता है, चाहे आप लेग में खेले, चाहे स्ट्रेट में खेले, चाहे ऑफ में खेले, ये मेनली डायरेक्शन देने के लिए होता है। तो इसे आप जितना लूज हो सके उतना लूज रखें, केवल आपको बैट पे इस टाइप से रखना है, आपको एकदम टाइट पकड़ना ही नहीं है इस हैंड को। अब बात आती है राइट हैंड, तो ये मेनली होता है आपका पावर हिटिंग के लिए। जब आप दम लगाकर मारते हैं तो मेन हाथ का जो ये राइट हैंड का ही दम लगता है। तो गाइज आपको इसे जो है टाइट पकड़ना, आप जितना टाइट पकड़ सकते हैं, आप जितना टाइट पकड़कर कंफर्टेबल है, जिससे कि आपके बैट का फ्लो भी आए, अच्छे से टाइम भी आप कर पाएँ बॉल को, उस टाइप से आपको पकड़ना है। ये नहीं कि एकदम टाइट पकड़ लिया तो आपसे शॉट ही नहीं लग रहा है, तो आप जिसमें कंफर्टेबल है, आप थोड़ा लूज पकड़, अगर ज़्यादा टाइट में आपको प्रॉब्लम आ रही है तो इस टाइप से आप पकड़कर इजीली सिक्स हिटिंग कर सकते हैं। और बैट ग्रिप तो आपको समझ में आ ही गया होगा। और गाइज मैं आपको बता देना चाहता हूं कि जब भी आप Tennis Cricket में सिक्स हिटिंग कर रहे हैं तो आपको अगर बैट का रेंज बढ़ाना है, जैसे आपके बैट का हाइट है छत्तीस इंच और अगर आपको थर्टी एट इंच करना है तो आप एक चीज़ कर सकते हैं, जैसे कि मैंने ग्रिप बताया इस टाइप से आपको ग्रिप करना है तो आप इसे एकदम ऊपर से पकड़ें इस टाइप से, जिससे कि ये और भी दो इंच बढ़ जाएगा बैट का हाइट और आप तब और भी लंबे रेंज में हिट कर सकते हैं। जैसे कि लेग में मारेंगे तो आपका रेंज बढ़ जाएगा बैट का, अगर छत्तीस इंच था तो अड़तीस इंच हो जाएगा, चौंतीस इंच था तो छत्तीस इंच हो जाएगा। तो इस टाइप से अपने बैट का आप रेंज भी बढ़ा सकते हैं, जिसलिए जिससे कि आप इजिली और भी अच्छे से रेंज हिटिंग कर सकते हैं Tennis Cricket में। तो गाइज यही थी वीडियो, उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया होगा कि सिक्स हिटिंग के लिए बैट ग्रिप कैसे करना है Tennis Cricket में। तो गाइज वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दें और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन प्रेस कर कर और पर सेलेक्ट कर लें। और अगर कुछ भी क्वेरी रखे इस वीडियो से रिलेटेड या क्रिकेट से रिलेटेड तो आप मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं आपको आंसर कर दूंगा। और अगर आपके कोई फ्रेंड टेनिस क्रिकेटर और अगर बैट्समैन तो उन्हें भी वीडियो शेयर करें ताकि वो भी समझ पाए कि किस टाइप से सिक्स हिटिंग के दौरान बैट ग्रिप करना है। तो गाइज मिलते हैं किसी और नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।